नमस्कार दोस्तों मैं हूं रोज जैस्वाल आप देख रहे हैं अगर आपके पास जीओ का स्थी में तो जीओ दे रहा है पांच बार ले सकते हैं आपको दिखाता हूं लाइब प्रूट के साथ हेलो दोस्तों हमने ओपन कर लिया प्ले स्टोर और यहां पर हम डाउनलोड कर अपने जीओ टाइब कर दिया तो यहां पर आ जाएगा यह आ गया माई जीओ आपको माई जीओ डाउनलोड करना है तो मैं माई जीओ डाउनलोड में लगा देता हूं डाउनलोड हो रहा है आप देख रहे हैं 4.3 का रेटिंग है 40 MB का है और 100 मिलियन तक इसे डाउनलोड क है जो आपका जीओ का स्ओं होगा उसनों नंबर डालना पड़ेगा इक और या दो प YTP ओ आते ही आपको अधिकम डालना पड़ेगा फिर आप को जीओ का एप चाहलो हो जाएगा इस यूज कर सकते हैं जय से जाए depende कर सकते इनदर जियो टीबी देख सकते हैं और भी बहुत सारी फीचर है जिसको आप देख सकते हैं जिलिए हमारा लगबख लगबख डाउनलोड कम्प्लिट होने वाला है जियो एफ हमारा डाउनलोड हो गया है अब हम इसे ओपेन करते हैं यह हमारा ओपेन हो रहा है जियो एफ जैसे open होता है first of all यह आपको यहां पर mobile number मांगता है तो हम यहां पर अपना mobile number डाल दे रहे हैं यह हमने अपना number डाल दिया जैसे logout पर click करेंगे allow का option आएगा तो हम allow कर देंगे चालू हो गया इलोकेशन मांग रहा है अगर आप देना चाहते हैं दे दीजिए चलिए हम allow कर देते हैं यह हमारा जीओ चालू हो गया अभी हम क्लिक करेंगे लोन के लिए three dot पर click करेंगे three dot के बाद क्लिक करने के बाद आपको इसमें आना है तीसरे नमबर पर आना है emergency data loan इमर्जेंसे डाटा लोन पर जैसे हम क्लिक करेंगे यह कुल रहा है emergency data loan यह हमारा emergency data loan जिसका की 1GB 11 रुपाए 11 रुपाइ इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा आपको 1GB मिलेगा जैसे process पर मैं click कर रहा हूँ process पर click get emergency data पर एक बर click करना पड़ेगा मैंने click कर दिया यहाँ पर मेरा number 1GB data active now पर मैं click करता हूँ यह successfully मेरे में 1GB data आ गया देखिए message भी आ गया हमारे पास कि 1GB data मेरे number पर successfully आ गया है अभी हम इसे ask कर देते हैं और आपको हम data में आपको दिखाते हैं यहाँ पर हमारा 1GB data आ चुका है आप देख सकते हैं पहले से में 2GB में 2GB का recharge करके रखा था और नीचे आप देख रहे हैं लोन वाला 1GB credit data नीचे जो कर रहा है इसका एसफायरी डेट है 31 जनौरी 2022 तक है जैसे कि मैंने 555 का recharge किया अगर आपने 199 का recharge करें 28 दिन तक तो 28 दिन तक इसकी वाल डेटी रहेगी मैंने इसको 84 दिन की recharge कराया तो 84 दिन तक वाल डेटी इसका रहेगा चलिए हमारा data आ गया अब हमें इसे pay कैसे करना है data तो हमने लोन ले लिया लोन भरना कैसे है यह आपको बताते है लिचल के हम फिर से क्लिक करेंगे three dots पे और emergency data पे जाते हैं अंदर आप जैसे जाएंगे खुल रहा हमारा इससी process पे क्लिक करेंगे तो यहां पे दिखा रहा है किलियर करने के लिए अगर बिना किलियर अगर मैं किलियर नहीं करना चाहूं फिर भी मैं चार बार और ले सकता हूं हमारे पार चार बार वन वन जी भी करके चार जी भी और मैं नेट ले सकता हूं पर मुझे रिक्वार्मेंट नहीं है आपको बताने के लिए कि मैंने ये वीडियो बनाया और लोन दिया लोन में किलियर कर रहा हूँ जिसमिए recharge कर दे रहा है किलियर ड्यूइ इस प्रिय हमएं किलिक करना होगा जैसे हम किलिक करेंगे यहन पे यहाँ पर option आजाएगा आपको कि आप कैसे pay करना चाहते हैं चलिए मैं इसे 11 पर गूगल पर गूगल पर हम click करता हूँ और इसे आपको pay करके दिखाता हूँ यह देखिए हमारे सिद्धे गूगल पर इसे हो गया process पर click करेंगे और यहाँ पर हमने इसे pay कर दिया आप देख लीजिए यह pay हो रहा है net लग रहा है slow चल रहा है इस successful हो गया आप देख लिए geo payment देखिए successful हो गया जो हमने loan लिया था अभी के अभी तुरंत हमने payment कर दिया इस तरह से अगर आप रात में कभी आपको emergency हो ता आप ले लिजिए सुबह तक इसे pay कर दिजिए down पर click करते हैं फिर से हम जाते हैं three dot पर emergency data loan emergency data loan पर जाते हैं और यहाँ पर देखते हैं आप हमारे पास जैसे हमने loan पे कर दिया फिर से 5 GB data का offer हमारे लिए यहाँ पर रेडी है जब चाहें तब ले सकते हैं यहाँ आप लोन ले लिजिए लिकिन टाइम पर तुरंत शुबह में इसे pay कर दिजिए ताकि आपके लिए हमेशा 5 GB data available रहे आपके लिए वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए मिलते आप सो next वीडियो में वीडियो के इसा लगा कमेंट करके बताइए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते आपको नएश वीडियो